हेलो my dear friends, कैसी चल रही है आप सब लोगों की तैयारी? कैसी चल रही है भाई? सारे बच्चे कमेंट करके बताएंगे आप सब लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है कि नहीं चल रही। esaral आप सब लोगों की इस डिफिकल्ट टाइम में आप सब लोगों के साथ, आप बिल्कुल भी टेंशन मत कीजिए। esaral ने मैथमेटिक्स की रिवीजन क्लासेस स्टार्ट कर दी है, लगभग लगभग दो वीक कंप्लीट हो चुके हैं और काफी सारे चैप्टर्स हम लोगों ने कवर कर लिए। उसी सीरीज में आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं limit, ठीक है, एक नया चैप्टर आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो सामने आप टीम देख रहे हैं ना, ये जो आप सामने टीम देख रहे हैं काफी एक्सपीरियंस्ड टीम है, आईआईटीएंस की टीम है जो आप सब लोगों की हेल्प के लिए खड़ी हुई है, ठीक है। N K Gupta sir MTech from IIT Kanpur और एक्स वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं एलन में। काफी अच्छा इनका एक्सपीरियंस है, काफी लंबा एक्सपीरियंस है, थर्टी ईयर का इनका टीचिंग एक्सपीरियंस है और काफी बच्चों को आईआईटीज में पहुंचा चुके हैं। सारंग सर जो कि फिजिक्स के एचओडी हैं और आप लोगों के यहाँ पे फिजिक्स की क्लासेस ले रहे हैं, इनकी लाइव क्लासेस भी चल रही है, देखते कि नहीं देखते आप लोग? इनकी लाइव क्लासेस भी चल रही है और ये भी मतलब तोड़ू फोड़ू आदमी है। ए आर फोर्टी वन इनकी रैंक है, ऑल इंडिया रैंक फोर्टी वन। फिर उसके बाद में प्रतीक गुप्ता सर, प्रतीक गुप्ता सर भी खुद आईआईटीएन है और काफी अच्छा इनका टीचिंग एक्सपीरियंस रहा है और खुद आईआईटीएन है, जैसा मैंने पहले बताया आप लोगों को, केमिस्ट्री के एचओडी है। उसके अलावा Arpit Maheshwari sir A I R two है, खुद esaral में चीफ एडवाइजर का रोल यहां पर कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो बहुत शानदार टीम है यहाँ पे आपके सामने, आपके लिए बहुत ही शानदार टीम आई है esaral की। और आपने अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है esaral को तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है गाइस। एंड आज हम लोग क्या करने जा रहे हैं, limit स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अभी तक आपने लाइक नहीं ठोका है तो लाइक ठोक दीजिए, क्योंकि लास्ट में ठोकना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो लाइक ठोक दीजिए सारे बच्चे और शेयर कर दीजिए इसको एक बार। आज हम लोग limit पढ़ेंगे तो सबसे पहली चीज जो इसमें आती है x अप्रोचिंग टू ए, एक टर्म बार बार यूज होती है, मतलब limit जहां पर भी आएगी उसका मतलब है x अप्रोचिंग टू ए का हमारे को यूज करना पड़ेगा। आप सारे लोग पढ़े हुए हैं limit का, ठीक है। तो यहां पर इस वर्ड से आप अच्छे से वाकिफ होंगे ही होंगे। X अप्रोचिंग टू ए क्या है, x अप्रोचिंग टू ए क्या है? बेसिकली कई बच्चे डाउट करते हैं कि x इक्वल टू ए है, ये थोड़ा सा माइंड में कंफ्यूजन रहता है बच्चों के। इन जनरल कई बार अगर लिख के आता है limit x approaching to two f of x, तो जनरली बच्चे उसको क्या बोलते हैं कि ये एफ ऑफ टू के इक्वल होता है। लेकिन याद रखना बच्चों, हमेशा ऐसा नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ कंटिन्यूअस फंक्शन के लिए ऐसा होता है।
सिर्फ और सिर्फ फंक्शन अगर कंटिन्यूअस है तभी ऐसा होगा, अदरवाइज ऐसा नहीं होगा। एक्चुअल मीनिंग क्या है, limit x approaching, यहां पर x अप्रोचिंग टू ए बोलते हैं इसको, x अप्रोचेज ए बोलते हैं इसको, और इसका मीनिंग है x a को अप्रोच कर रहा है, x 2 के इक्वल नहीं है, सॉरी a के इक्वल नहीं है, x a को अप्रोच कर रहा है ना कि a के इक्वल है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज का ध्यान रखना आप लोग। x a को अप्रोच कर रहा है ना कि a के इक्वल है, ठीक है। अब दो चीज भाई, यहां पर अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि जैसे यहां पर देखिए a है, अब x a को अप्रोच करेगा तो इधर की तरफ से भी कर सकता है, लेफ्ट साइड से भी कर सकता है, राइट साइड से भी कर सकता है, ठीक है। राइट साइड लेफ्ट साइड दोनों साइड से अप्रोच कर सकता है। तो अगर राइट साइड से अप्रोच करता हुआ आता है, ये लेफ्ट राइट साइड से अगर अप्रोच करता हुआ आ रहा है इस तरीके से, तो हम बोलेंगे राइट साइड से अप्रोच कर रहा है जी, और इसको लिखेंगे limit x approaching to a positive, x approaches a positive, ठीक है। और अगर लेफ्ट साइड से अप्रोच करता है, लेफ्ट साइड से अगर अप्रोच कर रहा है, ठीक है, ये लेफ्ट साइड से राइट साइड से, और अब लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहा है, तो इसको बोलेंगे x approaches a negative. Clear? जैसे यहां पर एक क्वेश्चन हम लोगों ने लिया है, x square minus one upon x minus one हम लोगों ने ले लिया। अब यहां पर अगर ये जो फंक्शन डिफाइंड है इसमें आप x इक्वल टू वन पुट करोगे तो न्यूमरेटर जीरो बन जाएगा, डिनोमिनेटर जीरो बन जाएगा, और हम बोल देंगे कि ये नॉट डिफाइंड है। हम क्या बोल देंगे, नॉट डिफाइंड है। तो इसलिए हमने अलग से डिफाइन कर दिया है यहां पर x इक्वल टू वन पर इसकी वैल्यू क्या है, वन है। लेकिन मेरे को ये बताइए कि अगर यहां पर मैं राइट साइड में देखूं, वन के जस्ट राइट साइड में या वन के जस्ट लेफ्ट हैंड साइड में, तो वैल्यू हमारे को जो फंक्शन की है वो टू को अप्रोच करती हुई नजर आएगी। जैसे आप x लेस देन अगर वन है, पॉइंट फाइव रखोगे तो fx हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, पॉइंट नाइन रखोगे तो वन पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन नाइन रखोगे तो one point nine nine, zero point nine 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 अगर रखोगे तो ये कितना हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन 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 हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों कि जब x वन को अप्रोच कर रहा है, x जब वन को अप्रोच कर रहा है तो fx टू को अप्रोच कर रहा है। X जब वन को लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है तो fx टू को अप्रोच कर रहा है। इन सेम मैनर जब राइट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है तब भी इसकी वैल्यू नियर अबाउट टू ही है, यानी वो टू को अप्रोच कर रहा है। तो इसको हम कैसे लिखते हैं, इसको लिखने का तरीका है limit x approaching to one, कि फंक्शन की जो लिमिटिंग वैल्यू है x इक्वल टू वन पे, लिमिटिंग वैल्यू x इक्वल टू वन पे वो टू के इक्वल है, लेकिन फंक्शन की वैल्यू वन पर वो कितनी है, वन है। ये दोनों चीजें अलग अलग है, ध्यान रखना इस चीज को। फंक्शन की value and limiting value both are different thing, ठीक है बच्चों।
ठीक है, दिस इसका अगर मैं ग्राफ प्लॉट करता हूं, ग्राफ प्लॉट करने पे हमारे को ऐसा कर्व दिखाई देगा, लेकिन वन पर ये जो है नॉट डिफाइंड हो जाएगा और वन पर हमने अलग से डिफाइन कर रखी है वैल्यू। वन पर कितनी वैल्यू आपको दिखाई दे रही है, वन पर आपको वन वैल्यू दिखाई दे रही है, यानी वन पर वन वैल्यू है, लेकिन उसके अलावा ये कर्व फॉलो होगा तो वन पर हमारे को टू को अप्रोच करती हुई वैल्यू दिखाई दे रही है। लेकिन एग्जैक्ट वन की बात करूं, एग्जैक्ट वन पर वैल्यू कितनी है फंक्शन की, वन है। ठीक है, तो राइट साइड से अप्रोच करोगे तो टू दिखाई देगा, लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे तो भी टू दिखाई देगा, लेकिन एग्जैक्ट वन पर तो वैल्यू कितनी है, वन है। Limit, let a function f x at value at any point x equal to a either defined और इन इनडिटर्मिनेट फॉर्म। X बराबर a पे फंक्शन डिफाइंड हो भी सकता है, नहीं भी डिफाइंड हो सकता है, लेकिन उसका limit से कोई लेना देना नहीं है कि उसकी लिमिटिंग वैल्यू कैसी है। जैसे हमने लास्ट केस में देखा, अगर मैं फंक्शन सिर्फ ये लेता हूं, फंक्शन अगर मैं ये लेता हूं, यहां पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये फंक्शन अगर हम लें तो यहां पर ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा, लेकिन इसकी limit से कोई लेना देना नहीं है। But it is defined and finite in left hand side और राइट हैंड साइड, तो हम बोलेंगे कि फंक्शन जो है x इक्वल टू ए के नेबरहुड में डिफाइंड है। जैसे यहां पर बोलेंगे कि ये फंक्शन जो एफ एक्स दिखाई दे रहा है, ये एफ एक्स जो दिखाई दे रहा है वो वन के नेबरहुड में डिफाइंड है, लेकिन वन पे डिफाइंड नहीं है। वन पे अलग तरीके से यहाँ पे अलग डेफिनेशन हमारे को दे रखी है। ठीक है बच्चों, और फंक्शन मान लीजिए किसी वैल्यू को अप्रोच कर रहा है तो हम बोलते हैं फंक्शन की जो limit है वो किसके इक्वल है। मान लो यहां पर मैं बोल दूं कि limit x approaching to a, जब x जो है a को अप्रोच कर रहा है तो फंक्शन की लिमिटिंग वैल्यू कितनी है, L है, यही इसकी क्या हो जाती है, limit हो जाती है, यही इसकी क्या हो जाती है, limit हो जाती है। इसको हम ऐसा नहीं बोलते हैं कि फंक्शन की जो है x अप्रोचिंग टू a पर फंक्शन जो है लिमिटिंग वैल्यू, उसकी लिमिटिंग वैल्यू से हमारे को लेना देना, फंक्शन की वैल्यू से कोई लेना देना नहीं, ये चीज जरा ध्यान रखिएगा आप लोग। ठीक है, जैसे यहां पर x लिखा हुआ है f x equals to x square minus a square upon x minus a, indeterminate form में। इनडिटर्मिनेट फॉर्म क्या आती है, जिसकी वैल्यू हमारे को पता नहीं होती, तो जीरो बाई जीरो फॉर्म में है, x बराबर a अगर आप पुट करते हो तो न्यूमरेटर जीरो का अप्रोच करेगा, डिनोमिनेटर जीरो का अप्रोच करेगा, विच इज इनडिटर्मिनेट फॉर्म, जिसकी वैल्यू हमें पता नहीं है। Then limiting value, limiting value कितनी हो जाएगी, एल के इक्वल हो जाएगी, और अगर इसको आप कैलकुलेट करोगे limit को, so this will be equal to two a, ये किसके इक्वल आ जाएगी, टू ए के इक्वल आ जाएगी। तो एल को हम क्या बोलेंगे, L is called limit of f x when x approaches to a. But इसका मतलब ये नहीं है कि x इक्वल टू ए पे फंक्शन की वैल्यू टू ए है।
Limit to a है but does does not mean कि फंक्शन की value x equal to a पर टू ए है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं राइट हैंड limit की। अभी पहले हम बात कर चुके हैं कि function x approaching to a f x निकाल रहे हैं। अब x जो है अगर राइट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है, स्टार्टिंग स्टार्टिंग हम लोगों ने देखा था कि यहां पर हम लोगों ने देखा था भाई, यहां पर हम लोगों ने देखा था कि ये x जो है वो a को अप्रोच कर रहा है बट राइट हैंड साइड से, राइट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है। तो x जब राइट हैंड साइड से अप्रोच करेगा तो उसको हम बोलते हैं right hand limit. X a को राइट साइड से अप्रोच करता है तो वो जो लिमिटिंग वैल्यू हमारे को मिलेगी वो होती है राइट हैंड limit. भाई राइट साइड से भी अप्रोच कर सकता है, लेफ्ट साइड से भी अप्रोच करता है, ठीक है। तो यहां पर x अप्रोचिंग टू a है और राइट साइड से अगर अप्रोच करता है तो जो लिमिटिंग वैल्यू आती है वो होती है right hand limit. In similar way, अच्छा इसको लिखने का तरीका होता है limit x approaching to a positive. लिखने का क्या तरीका होता है, ए पॉजिटिव। इसमें हम इस तरीके से सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं कि h जीरो का अप्रोच कर रहा है, a प्लस एच यहां पर कर दीजिए, h ग्रेटर देन जीरो, ये और नोट कर लेना, ठीक है। तो ये हो जाएगा f ऑफ ए प्लस यानी ए पॉजिटिव पर क्या वैल्यू है, ठीक है। जैसे यहां पर ये मैंने कर्व ड्रॉ किया है, तो जब मैं x को राइट हैंड साइड से अप्रोच करूंगा, ये राइट हैंड साइड से, और ये कौन सी साइड हो जाएगी, लेफ्ट हैंड साइड। ये राइट साइड से अप्रोच कर रहे हैं, ये कौन सी साइड से अप्रोच कर रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है। ये राइट हैंड साइड से अप्रोच करता हुआ आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये h अप्रोचिंग टू जीरो हमने लगा दिया, तो x approaching to a positive हमारे को दिखाई देने लग जाएगा। इसी तरीके से लेफ्ट हैंड limit अगर हमारे को कैलकुलेट करना है तो लेफ्ट हैंड का मतलब होता है लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है, तो ये x इक्वल टू ए यहां पर है, x इक्वल टू ए यहां पर है, और ये लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है फंक्शन, ठीक है। तो ये लेफ्ट हैंड साइड से, इसको लिखने का तरीका क्या होता है, ए नेगेटिव, ठीक है, ए नेगेटिव की हम बात करते हैं। Existence of limit, existence of limit कहीं पे अगर लिखा हुआ है limit x approaching to a f x, अब इसमें ये तो कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि राइट साइड से अप्रोच कर रहा है या लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है, बस एक्स जो है वो ए को अप्रोच कर रहा है, किसी भी साइड से वो अप्रोच कर सकता है। तो एग्जिस्टेंस ऑफ limit यानी limit को एग्जिस्ट होने के लिए जो राइट हैंड साइड से अप्रोच करो या लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करो कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, यानी उसकी left hand limit as well as right hand limit दोनों क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। Left hand limit equal to right hand limit दोनों क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, and these are should be equal to a finite quantity. ये किसके इक्वल होना चाहिए, किसी ना किसी फाइनाइट क्वांटिटी के इक्वल होना चाहिए, तो हम बोलेंगे limit एग्जिस्ट कर रही है। दोनों अगर इक्वल नहीं है तो हम बोलेंगे limit एग्जिस्ट नहीं कर रही। दोनों अगर limit इक्वल नहीं है तो हम बोलेंगे कि limit एग्जिस्ट नहीं कर रही। कोई भी एक limit अगर इंफिनिटी को अप्रोच कर रही है तो हम बोलेंगे limit does not exist. Clear?
चलिए फंडामेंटल थ्योरम्स कुछ देखते हैं। एफ एक्स कोई फंक्शन है, उसकी limit मान लीजिए कि एग्जिस्ट कर रही है। limit यहां पर मैं लिख देता हूं, limit x approaching to c f x, f x exist कर रहा है और एल के इक्वल है। ये किसके इक्वल है? एल के इक्वल है। तो यहां पर किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देते हो ना अगर आप एफ एक्स को, तो कांस्टेंट ऐसा कैसा आप बाहर निकाल सकते हो और limit किसके इक्वल आ जाएगी? एल के इक्वल। तो वहां पर limit अगर कैलकुलेट करोगे तो वो हो जाएगी के इंटू एल के इक्वल। इसी तरीके से जी एक्स की limit मान लीजिए कि एम के इक्वल है, limit x approaching to c g x, अगर ये एम के इक्वल है तो यहां पर दोनों की सेपरेट limit हम निकाल सकते हैं अगर limit एग्जिस्ट हो रही है तो। limit अगर एग्जिस्ट हो रही है तो दोनों की सेपरेट limit हम कैलकुलेट कर सकते हैं और L प्लस एम आ जाएगा। लेकिन ये एग्जिस्ट हो रही है तभी का बात है, एग्जिस्ट अगर नहीं हो रही तो हम ऐसा नहीं कर सकते। क्लियर? डिफरेंस रूल। इसी तरीके से f x minus g x है तो यहां पर एल माइनस एम आ जाएगा, एफ इंटू जी है तो L into L into M आ जाएगा। इसी तरीके से f x upon g x की limit अगर कैलकुलेट करना है तो एल अपॉन एम आ जाएगा। बट ये इंश्योर कर लीजिए आप कि m not equal to zero, क्योंकि एम अगर जीरो के इक्वल हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? नॉट डिफाइंड हो जाएगा। ठीक है, यहां पर अगर आपने लॉग लगा दिया तो वो लॉग एल के इक्वल हो जाएगा, आपने nth रूट अगर लगा दिया तो ये nth रूट ऑफ एल हो जाएगा। बट डिफाइंड होना जरूरी है, जैसे even root of negative number define नहीं होते हैं, even root of negative number define नहीं होते, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। Limit x approaching to a f x where f x equal to c, f x किसके इक्वल है? सी के इक्वल है, कांस्टेंट फंक्शन है, बेसिकली कांस्टेंट फंक्शन है, तो limit x approaching to a f x किसके इक्वल हो जाएगा? सी के इक्वल हो जाएगा ऑलवेज। ठीक है, मॉड अगर आपने लगा दिया तो मॉड एल हो जाएगा, f x power g x है तो एल पावर एम हो जाएगा, एफ जी एक्स है तो यहां पर अपने को क्या मिल जाएगा? एफ एम हो जाएगा, लेकिन कंटिन्यूअस होना बहुत जरूरी है। इनडिटर्मिनेट की फॉर्म की हम बात कर रहे थे, वो फॉर्म नंबर सिस्टम में जो इनडिटरमाइंड है, जिनकी वैल्यू हम फाइंड आउट नहीं कर सकते। इन जनरल जब भी हम limit कैलकुलेट करते हैं तो फंक्शन में जब ए पुट करेंगे तो इस टाइप की वैल्यू बोलेगा, जीरो बाई जीरो, इसकी वैल्यू हम लोग नहीं निकाल सकते, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी इसकी वैल्यू भी नहीं निकाल सकते, infinity minus infinity no idea, भाई इन्फिनिटी बहुत बड़ा नंबर है, उसमें से बहुत बड़ा नंबर माइनस अगर हो रहा है तो अपने को कुछ भी नहीं कर सकते कि इसकी वैल्यू क्या होगी। Zero into infinity, exact zero अगर है, ध्यान रखना, एग्जैक्ट जीरो इंटू इन्फिनिटी ये जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जीरो अगर ये जीरो को अप्रोच कर रहा है और इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो हम कुछ नहीं कर सकते। One to the power infinity के बारे में कुछ नहीं कर सकते, zero to the power zero के बारे में not defined, and infinity power zero भी क्या हो जाएगा? नॉट डिफाइंड हो जाएगा।
हाँ तो बच्चों अब हम लोग देखेंगे अलग-अलग मेथड जिनसे हम limit कैलकुलेट करते हैं। जनरली अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट तरीके जिनसे limit कैलकुलेट की जा सकती है। सबसे पहले है फैक्टराइजेशन मेथड। फैक्टराइजेशन मेथड, मान लीजिए कोई function f x upon g x form में लिखा हुआ है, कोई function f x upon g x form में अगर लिखा हुआ है, अब x इक्वल टू ए अगर आप पुट करते हैं, यहाँ पे एफ एक्स फंक्शन जो है उसमें x equal to a put करते हैं तो ये जीरो अपॉन जीरो फॉर्म में बन जाता है। ये भी जीरो बन गया, ये भी जीरो बन गया। इसका मतलब क्या हुआ कि x माइनस ए इसका भी फैक्टर होगा, इसका भी फैक्टर होगा। तो पहले आप उसको फैक्टराइज कीजिए, पहले आप उसको फैक्टराइज कीजिए, कॉमन फैक्टर को कैंसिल कीजिए और फिर उसकी आप limit कैलकुलेट कीजिए। फिर उसकी क्या कीजिए, limit कैलकुलेट कीजिए। इसको बोलते हैं हम फैक्टराइजेशन मेथड। फॉर एग्जाम्पल यहां पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया हुआ हमने, x अप्रोचिंग टू 2 लिखा हुआ, x अप्रोचिंग टू 2 है, x square minus four upon x minus two. यहां पे अगर आप 2 पुट करोगे तो फोर माइनस फोर ये जीरो बनेगा, ये भी जीरो बनेगा, दोनों जीरो बन रहे हैं, यानी x माइनस टू दोनों का फैक्टर है। तो पहला काम आपको क्या करना होगा, ट्राई कीजिए फैक्टराइजेशन करने का। ये चीज मान लीजिए कि जब भी आपको limit कैलकुलेट करना है सबसे पहले आप फैक्टराइजेशन के बारे में सोचिए एक बार। तो यहां पर x minus two x plus two upon denominator में क्या है, x minus two, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, कॉमन फैक्टर है, नॉन जीरो नंबर है, बिकॉज यहां पर क्या लिखा हुआ है, x to को अप्रोच कर रहा है, x टू को अप्रोच कर रहा है, ना कि 2 के इक्वल है। ठीक है बच्चों, x टू को अप्रोच कर रहा है तो ये नॉन जीरो नंबर होगा जिसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, और x अप्रोचिंग टू 2 यहां पर आ जाएगा x plus two, this will be equal to four, यानी इसकी जो limit है वो किसके इक्वल हो जाएगी, 4 के इक्वल हो जाएगी। एक और एग्जांपल जैसे मैं यहां पर ले लूं, मान लीजिए अपने को कैलकुलेट करना है limit x approaching to 1, यहां पर मैंने दे दिया x square minus ten x plus nine, ठीक है, एंड डिनोमिनेटर में मैंने दे दिया एक्स क्यूब माइनस वन। अब x इक्वल्स टू 1 पुट करने पे क्या होगा, सबसे पहले आप क्या सोचेंगे, x इक्वल्स टू 1 पुट कर दीजिए। limit जब भी आपको कैलकुलेट करना हो, कंटिन्यूअस फंक्शन है तो x इक्वल्स टू a put करने पे कोई दिक्कत नहीं। x इक्वल टू 1 पुट करने पे अगर अपने को कोई फाइनाइट वैल्यू मिल रही है तो वही limit हो जाती है। लेकिन x इक्वल टू ए वन यहां पर मैं पुट करता हूं तो ये जीरो बन जाएगा, डिनोमिनेटर भी जीरो बन जाएगा, तो लोचा होगा, अरे यार अब मैं क्या करूं, जीरो बाई जीरो यानी नॉट डिफाइंड फॉर्म आ रही। तो x इक्वल्स टू अगर 1 पर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों जीरो बन रहा है, इसका मतलब हो जाएगा x माइनस वन उसका फैक्टर है, x माइनस वन उसका फैक्टर है, तो यहां पर फैक्टराइज कर लो एक बार, ठीक है, तो x minus one x minus nine आ जाएगा।
ये फैक्टराइजेशन हो गया। डिनोमिनेटर को भी आप फैक्टराइज कीजिए तो a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस बी, फिर आ जाता है ए स्क्वायर, फिर आ जाता है b square plus a b, ये आ गया। X माइनस वन से कौन कैंसिल हो गया, x माइनस वन कैंसिल हो गया। अब जो बला थी वो एक तरीके से टल चुकी है, x माइनस वन यहां पर नॉन जीरो नंबर हो गया, चीज ध्यान रखिएगा, बिकॉज x अप्रोच कर रहा है वन को, ना कि वन के इक्वल है, और ये नॉन जीरो नंबर है तो हम इनको कैंसिल कर सकते हैं। कैंसिल अगर कर दिया तो limit x approaching to one x minus nine upon x square plus x plus one है। यहां पे x इक्वल्स टू वन आप पुट करते हो, you will get one minus nine यानी माइनस एट अपॉन डिनोमिनेटर में आ जाएगा थ्री, तो इसकी लिमिट हो जाएगी। ठीक है, जैसे एक क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया limit x approaching to five, यहां पर लिखा हुआ है x माइनस फाइव, ठीक है, और यहां पर लिखा हुआ है x प्लस टेन लिखा हुआ। अब न्यूमरेटर तो जीरो बन रहा है, न्यूमरेटर तो जीरो बन रहा है, लेकिन डिनोमिनेटर किसको अप्रोच कर रहा है, फिफ्टीन को अप्रोच कर रहा है। तो यहां पे अपने को कोई फैक्टराइजेशन नथिंग, हमारे को ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है। ठीक है, सीधा सीधा अगर वैल्यू निकल रही है तो वही वैल्यू आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जैसे इसी क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, यहां पर अगर होता limit x approaching to zero x square minus ten x plus nine upon x cube minus one, अगर ऐसा होता तो फिर क्या होता सर? जीरो पुट करने पे ना तो न्यूमरेटर जीरो बन रहा है ना डिनोमिनेटर जीरो बन रहा है, मतलब उसकी लिमिट जो है वो डायरेक्टली कैलकुलेट हो रही है, कंटिन्यूअस फंक्शन है वो जीरो के ऊपर, तो वहां पर हम क्या बोल देंगे, ये हो जाएगा नाइन अपॉन माइनस वन, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, माइनस नाइन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट मेथड है, यहां पर इसको कुछ स्टैंडर्डाइजेशन भी कर सकते हैं, एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है जिसको भी आपको याद रखना है। X to the power n minus a to the power n upon x minus a है, तो इसकी जो लिमिट होती है वो कितनी होती है, n into a power n minus one. जैसे कहीं पर लिखा हुआ है limit x approaching to two x to the power ten minus two to the power ten upon x minus two, इस टाइप के क्वेश्चन में। अब इसमें अगर आप फैक्टराइजेशन करने जाओगे तो आप उलझ सकते हो, तो सीधा सीधा ये रिजल्ट आपको याद रखना है, ten into two to the power nine minus sorry n minus one यानी टेन माइनस वन यानी नाइन हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से मान लो आपको ये क्वेश्चन कैलकुलेट करना है, limit x approaching to three, यहां पर दे दिया x to the power ten minus three to the power ten, denominator में दे दिया x to the power fifteen minus three to the power fifteen. अब क्या करें सर, ये तो बहुत खतरनाक नजर आ रहा है, और थ्री पुट करने पे जीरो बाई जीरो फॉर्म भी जा रही है, तो यहां पर क्या आ जाएगा, limit x approaching to three X to the power ten minus three to the power ten upon x minus three. इसकी आप limit अलग से कैलकुलेट कर दीजिए, x माइनस थ्री से डिवाइड किया तो मल्टीप्लाई कर दीजिए x to the power fifteen minus three to the power fifteen. ये दोनों limit अलग अलग कैलकुलेट हो जाएगी, तो three into ten to the power three और यहां पर आ जाएगा fifteen into three to the power fifteen हो जाएगा। ठीक है, आगे आप कैलकुलेशन कर ही सकते हैं। इसका प्रूफ भी हम लोग देख लेते हैं। प्रूफ अगर इसका फैक्टराइजेशन आप करते हो, डिवाइड आप करते हो, तो आपको ऐसा कुछ मिलेगा। X माइनस ए से x माइनस ए कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर आ जाएगा x power n minus one, x power n minus two into a one and so on a power n minus one. अब x की वैल्यू आप वन अगर a पुट करोगे, x equal to a put करने पे ये सारी term a power n minus one, a power n minus one, a power n minus one बन जाएगी। सो अल्टीमेट रिजल्ट हमारे को क्या मिल जाएगा, n into a power n minus one. ये फैक्टराइजेशन का कंसेप्ट हो जाएगा बच्चों। रेशनलाइजेशन, कई बार जब स्क्वायर रूट वाली टर्म्स इन्वॉल्व होती है, मान लीजिए न्यूमरेटर में स्क्वायर रूट वाली टर्म्स है, तो फिर वहां पर हमारे को फैक्टराइजेशन काम नहीं करके फिर हमारे को किसके बारे में सोचना पड़ेगा, रेशनलाइजेशन के बारे में सोचना पड़ेगा। यानी स्क्वायर रूट वाली टर्म में तो आपको किसके बारे में सोचना है, रेशनलाइजेशन के बारे में सोचना है। तो यहां पर डिनोमिनेटर में इरेशनल टर्म्स हमारे को नजर आ रही है, रूट वाली टर्म नजर आ रही है, तो यहां पर x upon root five minus x minus root five plus x, यहां पर भी जीरो बाई जीरो फॉर्म बनेगी, लेकिन फैक्टराइजेशन यहां पर काम नहीं आएगा। यहां पर क्या काम नहीं आएगा, फैक्टराइजेशन काम नहीं आएगा। तो इसको रेशनलाइज करने के लिए root five minus x plus root five plus x से मल्टीप्लाई कर दिया एंड डिवाइड कर दिया। न्यूमरेटर में आ जाएगा x into root five minus x root five plus x, यहां पर क्या आ जाएगा a minus b a plus b आ जाएगा। A minus b a plus b का मतलब हो जाएगा a square minus b square, यानी five minus x minus five plus x, तो माइनस टू एक्स आ जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, जीरो पुट करोगे तो यहां पर कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा two root five upon minus two, यानी इसकी limit हमने कैलकुलेट कर लिया। माइनस रूट फाइव इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कई बार हमारे को बाइनोमियल एक्सपेंशन की भी जरूरत पड़ जाती है, कई बार हमें बाइनोमियल एक्सपेंशन की भी जरूरत पड़ जाती है, तो किसी रेशनल पावर के लिए अगर हम एक्सपेंशन लिखते हैं तो ये एक्सपेंशन आप याद रखिएगा, ठीक है। अब जब limit x अप्रोच टू, यहाँ पे x जब जीरो को अप्रोच कर रहा होगा, x जब जीरो का अप्रोच कर रहा है तो जितनी ज्यादा पावर आप इंक्रीज करोगे वो वैल्यू उतनी ही छोटी होती जाएगी, यानी ये जीरो का अप्रोच करता जाएगा, ये जीरो का अप्रोच करता जाएगा, तो बस हमारे को उतनी ही टर्म लिखनी है जितनी टर्म्स हमारे को जरूरत हो, ठीक है। एक एग्जांपल से मैं इसको करवाता हूं, जैसे यहां पर ये एग्जांपल देखिए आप, limit x approaching to infinity x to the power three, three x square power one by three and यहां पर x square minus two x power one by two है, ठीक है। ये मैंने लिख दिया, पावर स्क्वायर रूट है बेसिकली। अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं, इंफिनिटी की अगर हम बात करें Infinity minus infinity form है। ये कौन सी फॉर्म है? इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी फॉर्म है। तो यहां से इसको इस तरीके से हम सोल्व करेंगे। पहला काम कीजिए, limit x approaching to infinity है, एक्स क्यूब आप बाहर निकाल दीजिए। एक्स क्यूब अगर बाहर निकलेगा तो पावर वन बाई थ्री है, तो यहां एक्चुअल में बाहर क्या आएगा, एक्स बाहर निकलेगा, यहां पर आ जाएगा one plus three upon x to the power one by three. ठीक है, सेम मैनर में यहां पर अगर एक्स स्क्वायर बाहर निकालेंगे तो बाहर एक्स निकल जाएगा, one minus two by x power one by two हो जाएगी। ठीक है, अब आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए, ये चीज जो है ये अप्लाई कर दीजिए, जब तक आप कर सकते हैं तब तक अप्लाई कर दीजिए। ठीक है, तो यहां पर x तो आप बाहर निकाल लीजिए, limit x approaching to infinity x मैंने दोनों से कॉमन ले लिया। यहां पर बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाऊंगा तो क्या मिलने वाला है, यहां पर बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाएंगे तो यहां पर क्या आ जाएगा, one plus one by three into x यानी थ्री अपॉन एक्स ही हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद में एंड सो ऑन इस तरीके से हम लोग टर्म्स लिख सकते हैं, आगे भी टर्म्स, लेकिन हमारे को जरूरत सिर्फ इतनी ही टर्म्स की पड़ने वाली है, क्योंकि बाहर x लिखा हुआ बस वो कैंसिल करने के लिए डिनोमिनेटर में x की पावर बस वन चाहिए। एक्स स्क्वायर वाली टर्म से हमारे को कोई लेना देना बहुत ज्यादा नहीं है, अगर वो लिखोगे तो भी जीरो को अप्रोच करती हुई नजर आएगी। यहां पर भी यही काम अगर करते हैं, माइनस बाहर ले लेता हूं मैं, तो one minus one by two, two upon x and so on अपने को टर्म्स नजर आती हुई दिखाई देगी। आप लिखना चाहो तो ये थर्ड टर्म हो जाएगी n into n minus one upon two factorial x square, लेकिन उसको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, जितने टर्म्स की अपने को जरूरत है उतनी ही टर्म्स लिखिएगा। अगर यहां पर सपोज कीजिए कि एक्स स्क्वायर जैसा कुछ होता तो, अगर यहां पर एक्स स्क्वायर जैसा कुछ होता तो फिर हम क्या करते, फिर हम यहां पर एक टर्म और लिख देते। अगर एक्स क्यूब तक होता तो फिर एक्स क्यूब तक लिखते, ये चीज आप ध्यान रखिए। तो यहां पर x था तो सिर्फ x तक ही हम लोगों ने लिखा। Now limit x approaching to infinity x यहां पर आ जाएगा one plus one by x and so आगे वाली टर्म जीरो हो जाएगी, माइनस यहां पर आ जाएगा one plus one by x, ठीक है, माइनस वन बाई एक्स आएगा बेसिकली, ये माइनस वन बाई एक्स आएगा। अब यहां पर ओपन करोगे तो limit x approaching to infinity x one minus one zero हो जाएगा, तो ये टू अपॉन एक्स यहां पर रह जाएगा। सो इसकी limit जो है वो किसके इक्वल आ जाएगी, टू के इक्वल आ जाएगी। तो ये चीज ध्यान रखना बच्चों, कई बार हमारे को इन रिजल्ट की भी जरूरत पड़ सकती है। जैसे कई बार क्या होता है कि ए क्यूब है, यहाँ पर ऐसा कुछ लिखा हुआ है, मान लीजिए ए की पावर वन बाई थ्री, बी की पावर वन बाई थ्री, तो इस टाइप के रिजल्ट की भी आपको जरूरत पड़ सकती है। तो a to the power one by three, b to the power one by three अगर आपको नजर आ रहा है, यानी दोनों जगह पावर वन बाई थ्री है, तो इसको आप क्यूब कन्वर्ट करके भी लिख सकते हो। इसको लिख सकते हो a minus b, a square plus b square टू बाई थ्री लिखेंगे बेसिकली। तो a power two by three, b power two by three plus a b power one by three. इस तरीके से इसकी भी कई बार जरूरत पड़ जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। एल्जेब्रिक limit एट इंफिनिटी, जब इंफिनिटी बाय इंफिनिटी फॉर्म आपको दिखाई दे रहा हो, एल्जेब्रिक limit एट इंफिनिटी का मतलब है x इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा है। तो जनरली इसमें एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन जो बनता है वो इस टाइप का क्वेश्चन बनता है, limit x approaching to infinity. यहां पर एक polynomial a naught x power n, a one x power n minus one, a two x power n minus two and so on a n, ठीक है। डिनोमिनेटर में भी ऐसा ही कुछ लिखा हुआ है, b naught x power n, b one x power n minus one, m कर देता हूं यहां पे, b naught x power m, b one x power m minus one, b two x power m minus two and so on b m यहां पर लिखा हुआ। अब आप क्या कीजिए, न्यूमरेटर में जो भी x की हाईएस्ट पावर है उसको कॉमन ले लीजिए, यही काम डिनोमिनेटर में से करेंगे। तो यहां पर आ जाएगा limit x approaching to infinity, x power n बाहर ले लिया हाईएस्ट पावर, तो यहां पर आ जाएगा a naught a one one by x, फिर आ जाएगा a two one by x square and so on a n x to the power n आ जाएगा। डिनोमिनेटर में से भी यही काम करेंगे, x to the power m, तो b naught b one upon x, b two upon x square and so on b m upon x power m बन जाएगा। इससे बेनिफिट क्या मिल गया हमारे को? इससे बेनिफिट ये मिला कि यहां पर वन बाई एक्स आपको नजर आ रहा है, एक्स इंफिनिटी को अगर अप्रोच कर रहा है तो ये जीरो को अप्रोच करने लग जाएगा, so this will approach to zero. ये भी जीरो का अप्रोच कर रहा है, ये भी जीरो का अप्रोच कर रहा है, ये जीरो का अप्रोच कर रहा है, ये जीरो का अप्रोच कर रहा है, ये जीरो का अप्रोच कर रहा है, सारे के सारे जीरो का अप्रोच कर रहे हैं। तो ये आ जाएगा limit x approaching to infinity x to the power n minus m a naught upon b naught आ जाएगा, ठीक है। आप इसको तीन पार्ट में हम कैटेगराइज कर देते हैं। अगर n और m दोनों इक्वल है, n इक्वल टू m हो गया, n इक्वल टू m होने पे n माइनस n सेम नंबर तो पावर जीरो हो जाएगी, x की पावर जीरो हो जाएगी, तो यहां पर इस केस में limit कितनी आ जाएगी, a naught upon b naught आ जाएगी। अगर दोनों नंबर इक्वल है तो limit a naught upon b naught आ जाएगी। अगर मान लीजिए m की वैल्यू n की वैल्यू से ज्यादा है, तो यहां पर x की जो पावर है एक तरीके से डिनोमिनेटर की पावर ज्यादा हो जाएगी। यहां पर x की पावर n है, यहां पर x की पावर m है, x की नेगेटिव पावर आ जाएगी, नेगेटिव पावर तो वन अपॉन x की पावर समथिंग बनेगा, x इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा है, डिनोमिनेटर जीरो को अप्रोच, तो पूरा का पूरा नंबर किसको अप्रोच करने लग जाएगा, जीरो को। तो ये जीरो को अप्रोच करने लग जाएगा और इस केस में limit जो होगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। लेकिन n की वैल्यू अगर m की वैल्यू से ज्यादा है, n ग्रेटर देन m है, तो यहां पर x की कुछ ना कुछ पॉजिटिव पावर होगी और ये किसको अप्रोच करने लग जाएगा, इंफिनिटी को।
तो उस केस में हम बोलेंगे limit डज नॉट एग्जिस्ट। तो ये तीन चीज आपको याद रखना है। न्यूमरेटर की हाईएस्ट पावर अगर डिनोमिनेटर की हाईएस्ट पावर से ज्यादा है, limit does not exist. Denominator की पावर ज्यादा है, limit इक्वल टू जीरो। दोनों अगर इक्वल है तो हम बोल देंगे A naught upon B naught बोल देंगे, ठीक है।
अगर आप ऐसा ही ऑसम कंटेंट और देखना चाहते हैं तो esaral के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंडिया की टॉप मोस्ट फैकल्टी से JEE, NEET, class tenth, class ninth की तैयारी करने के लिए esaral के ऐप को इंस्टॉल कीजिए। esaral है तो सब सरल है।